हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Fabric Patti और Frill के साथ palazzo pant का एकदम नया डिज़ाइन बनाएंगे। तो चलिए हम आज के इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें अपनी Fabric Patti रेडी करनी है। तो उसके लिए मैंने अपनी सेम palazzo pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये लगभग दो इंच चौड़ी है और लंबाई में हमें थोड़ी ज़्यादा लेनी है क्योंकि हमें इसे छोटी छोटी पट्टियाँ कट करनी है। तो अब हम ना इसे ऐसे डबल फोल्ड करेंगे इस तरीके से, और पहले ऊपर की तरफ ऐसे और फिर ऐसे सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे पट्टी पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसे पलट लेंगे ये बंद वाली तरफ से। बंद वाली साइड से ना हम इसे थोड़ा सा ऐसे अंदर की तरफ करेंगे और फिर किसी भी सिलाई या पिन की मदद से इसे पलट लेंगे। तो ऐसे इस पट्टी का कोना यहाँ से बाहर आ गया है। अब हमने यहाँ से पकड़ के पूरी पट्टी को पलट लेना है। तो ऐसे हमने इस पट्टी को पलट लिया है। अब हम इस सिलाई को ना ऐसे बीच में लाते हुए, बिल्कुल सेंटर में लाते हुए ना इस पट्टी को प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे। तो ये देखिए, हमने इस सिलाई को सेंटर में लाते हुए इस पट्टी को अच्छे से प्रेस के साथ बिठा लिया है। अब हमें इसे छोटे छोटे पीसीस कट करने हैं, लगभग ढाई ढाई इंच के। तो ऐसे हमने इस पट्टी से सारे पीसीस कट कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके साथ ना हमें फैब्रिक ट्रायंगल का डिज़ाइन रेडी करना है। तो चलिए वो भी रेडी कर लेते हैं। तो फैब्रिक ट्रायंगल बनाने के लिए मैंने ये कंट्रास्टेड फैब्रिक लिया है, लगभग दो इंच चौड़ा और दो इंच ही लंबा। ये देखिए, अब हमने ना इसे ऐसे फोल्ड करना है इस तरीके से, और फिर ऐसे ऐसे फोल्ड करके ना हमारा ये फैब्रिक ट्रायंगल बन जाएगा और इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे। फिर हमने ना दोनों तरफ से इसे ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे ना नीचे की तरफ एक रफ स्टिच कर लेनी है ताकि ये खुले ना। तो ऐसे हमने रफ स्टिच के साथ ये फैब्रिक ट्रायंगल ऐसे तैयार कर लिया है। ऐसे ही हमें सारे ट्रायंगल्स रेडी कर लेने हैं। तो ये ट्रायंगल्स भी हमारे रेडी हैं और पट्टियाँ भी हमारी कट हो चुकी हैं। अब हम एक पट्टी लेंगे और इसे इस तरीके से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर ना अपना ये फैब्रिक ट्रायंगल ऐसे रखेंगे, इस तरीके से ऐसे रखेंगे और दोनों को ना यहाँ से एक रफ स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे एक पट्टी हमारी तैयार हो गई है। एक पट्टी और अभी मैं आपको रेडी करके दिखा देती हूँ फैब्रिक ट्रायंगल के साथ। इस तरीके से ट्रायंगल को इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पे रफ स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे हमने ट्रायंगल्स और पट्टियों को ना आपस में इस तरीके से स्टिच कर लिया है। अब हम इन्हें ना अपनी palazzo pant के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ये मेरी palazzo pant है और ये इसकी मोहरी वाली साइड है। ये जो नीचे हमारे पास है ना दो इंच का लगभग फोल्डिंग का मार्जिन है और इसके ऊपर ना मैंने एक सीधा सीधा मार्क किया है। अब हम इसी मार्किंग के ऊपर अपनी ये वाली पट्टियों को रखेंगे और स्टिच करेंगे।
तो ऐसे पट्टी को ना इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे अपनी मार्किंग के ऊपर और बिल्कुल अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो पट्टी में हम लगभग एक पैर का ही गैप लेंगे, ज़्यादा गैप नहीं लेंगे। इस तरीके से अगली पट्टी को रखेंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो ऐसे ही एक एक पैर के गैप के ऊपर हमने पट्टियों को रखते जाना और सिलाई लगाते जाना है। तो सारी पट्टियों को हमने ऐसे उल्टा रखते हुए ना यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब हमने इसे नीचे से फोल्ड करना है। तो इसे नीचे से फोल्ड करने के लिए ना हम palazzo pant को पहले ऊपर की तरफ ऐसे फोल्ड करेंगे आधा इंच और उसके बाद फोल्ड करके ना यही वाली सिलाई के ऊपर रखेंगे जो हमने पट्टियों को स्टिच करते हुए लगाई है और यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई भी लगा ली है। अब हम इन पट्टियों को ना ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे इस तरीके से और यहाँ पे भी एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे भी किनारे की सिलाई लगा ली है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये palazzo pant का डिज़ाइन। तो अब हमने इसके ऊपर ना Frill स्टिच करनी है, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो Frill बनाने के लिए भी मैंने कंट्रास्टेड फैब्रिक लिया है और ये लगभग तीन इंच चौड़ा है, लंबाई में ये एक मीटर के करीब है क्योंकि हमें इससे Frill रेडी करनी है प्लेट्स डाल के। तो प्लेट्स डालने के बाद ये कम रह जाती है। अब हम इस फैब्रिक को ना इस तरीके से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे ऐसे, और पहले ऊपर की तरफ ऐसे, फिर यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे हमने इस पट्टी पे सिलाई लगा ली है। अब हम ये बंद वाली साइड से इसे पलट लेंगे। ऐसे इसे थोड़ा सा अंदर की तरफ करते हुए ना किसी भी सिलाई या पिन की मदद से यहाँ से इसे पलट लेंगे। तो ये देखिए ऐसे हमने इस पट्टी को पलट लिया है। अब हम ये वाली सिलाई को ऐसे बीच में लाते हुए यानी कि सेंटर में लाते हुए ना इसे भी प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे। तो ऐसे हमने इस पट्टी को प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है, ये वाली सिलाई को बिल्कुल सेंटर में लाते हुए। अब हमने इसमें प्लेट्स डालनी है। तो इससे हमें बॉक्स प्लेट वाली Frill रेडी करनी है। वो हम कैसे डालेंगे, एक तरफ से ना हम इस तरीके से ऐसे प्लेट उठाएंगे जैसे हम सलवार में प्लेट उठाते हैं इस तरफ, और जो दूसरी प्लेट है ना वो हमने इस तरफ की उठानी है ऐसे। दोनों तरफ हमें ऐसे प्लेट्स लगानी है और यहाँ बिल्कुल इसके बीच में सिलाई लगाते जाना है।
तो जो अगली प्लेट है वो फिर हम इस तरफ की लगाएंगे और दूसरी प्लेट इस तरफ की। ऐसे ही हमें इसमें प्लेट्स डालते जाना है बिल्कुल इक्वल साइज़ की। तो ये देखिए ऐसे हमने अपनी सारी बॉक्स प्लेट वाली Frill इस तरीके से तैयार कर ली है। अब हम इस Frill को ना अपनी palazzo Pant के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ये जैसे हमारी palazzo Pant है ना, इसके ऊपर हमने ना यहाँ से लगभग आधा इंच ऊपर रखनी है ये प्लेट इस तरीके से ऐसे आनी चाहिए। नीचे मोहरी वाली साइड से आधा इंच ऊपर यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे हमने यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में सिलाई लगा ली है और ये Frill हमारी ऐसे palazzo Pant के ऊपर स्टिच हो गई है। तो ये जो हमने Frill स्टिच की है ना, इसकी जो प्लेट्स है ना हमें ऐसे उठानी है इस तरीके से। ऐसे सुई धागे के साथ इसको टांका लगाते जाना है। चारों तरफ से हम इसको उठा देंगे और सेंटर में बिठाते हुए ना यहाँ पे हमने इसके साथ ही एक पर्ल भी स्टिच कर लेना है छोटा सा। ऐसे ही हमने सारी प्लेट्स की कोने को इस तरीके से उठाते जाना है और यहाँ पे पर्ल एक स्टिच करते जाना है बीच में इनके। तो ऐसे ही हमें सारी प्लेट्स को टांका लगाते हुए ना बीच में इनके पर्ल स्टिच करते जाना है। तो अभी मैं आपको अपने सारे पर्ल स्टिच करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए सारे पर्ल भी हमने यहाँ पे स्टिच कर लिए हैं और देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है हमारी ये Frill यहाँ पे। तो अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो ये देखिए इसे फिटिंग की सिलाई भी लग गई है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये palazzo Pant का डिज़ाइन, एकदम नया डिज़ाइन है ये। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा ये खूबसूरत palazzo Pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी palazzo Pant पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.